जजबों पर जब बरफ जमें, तो जीना मुश्किल लगता है, दिल के आतिशदान में थोड़ी आग चलानी पड़ती है जी, सामाहिन हजरात, जित्थों तीक, अंदर दी चिंगारी नो हवा देके, जमें होए जजबे आनों पर लॉंट दी गाल है, ओथों तीक ता ठीक है पर जदों अंदर दी आग जेडी है, ओपांबड बाण जान दी है, और साड़े फिजानों ही गर्मादवे, पूरे वातावरननों, साड़े आले दवालेनों गरम करदवे, ता यखीनन एस तो मारी गाल होर कोई नी हो साकती सानु पाता है कि एसदे सिटे, एसदे नतीजे, बहुत बुरे निकल देने, बहुत वर्स्ट ने, और नतीजा साड़े सारे अंदे सामने है, जी हाँ, दे लार्जेस्ट आइसप्रेक्स इन अंटार्टिका, जिसनों एस-76 ता नाम देता गया है जी दोस्तों, तोसी देख रहे हो दा अन्म्यूट ते मैहा तो आडिनाल गुर्नीत, अन्म्यूट वंडर्स थी एस नमे एपिसोड देवेच एक वारी फे तो तवाडे सारे अंदा स्वागत करते हैं एंटार्टिका दी आइस शेल्फ तो एक हूज आइस बर्क जड़ है ओ अलग होके एंटार्टिका दी वेडल सी देविच फ्लोट कर रहा है और एस नों सब तो पहला स्पॉट कीता सी एउर्पियन स्पेस एजंसी ने सेटलाइट दे थू और मिंटां स्किंटां देविच यह तस्वीरां दुनिया पर देविच जदो नशर हो गईयां ता हर एक इंसान वास्ते यह बहुत चिंता दा विशा सी क्योंकि एक बहुत वड़ा आइस बर्क जो सी ओ अलग होके उसने वेडल सी देविच फ्लोट करना शुरू कर देता तीवी चैनल ते जो खबरा नशर तो जो सेविच क्या जा जा झार एक अइस बर्ग ऑपने अप दुच वेशाया आइस बर्ग है और द理 तो तो त्री टाइमज उड़ा है जे मैंहेँटन दी गाल करीए तो मैनहेटन तो करीबन 70 टाइमज वद्दा इस बर्ग है हुन तak ता लार्जिस्ट आइस बर् forced रॉने आइस शेल्फ तो अलग होया है, एंटार्टिका दी वेस्टरन साइड एक रॉने आइस शेल्फ है, जिस तो बहुत वड़ा आइस ता चंक जड़ा है, उत्हों अलग हो गया, और नाल लग दे ही वेडल सी दे विच जिदना फ्लॉट करना शुरू कारदा है, ते चिं यह 105 मिल्स दी लेंथ वाड़ा और नियर बाओ 25 किलोमेटर्स विट वाड़ा, ए आइस पर्ग, जिकर आसी दे टोटल एरिया देखिये, यह 4,320 किलोमेटर्स, जिकर दिली दी सर्जमी दी गाल करिये, ता दिली दे रकपा करीबन 1500 स्केर फीट किलोमेटर दा है, पर ए दि आसाग देऊं कि यह किड़ी वड़ी कयामत दी अपने आप देविच इक चतावनी है, इस नो ओरिजिनली स्पोर्ट की तग या सी ब्रिटिश एंटार्टिक सर्वेदवारा, और उस तो बाद इस दी पुष्टी जो है, ओ कौपर निको सेटलाइट कर दा है, एस तो पहला लार्जेस्ट आइसबर्ग सी A23A, ते अप्रोक्सिमेटली जिस्दा साइस सी 3,880 स्कूर किलोमेटर्स, ते ए वी वेदल सी देविच फ्लोट कर रहा है, इस तो पहला साइंटिस्ट नो लगदा सी की वर्ल दा ए लार्जेस्ट आइसबर्ग है, जो रिमोट साउथ एंटल आइसलेंड नाल टकरा आजाएगा, ते ए आइसलेंड जो कि हजारा ही पैंग्विन्स ते सील्स दा कर है, उननो नुकसान हों दा खच्छा बणया होया सी, पर एस तरह नहीं होया, हाले विच काफी वड़ा आइसबर्ग A60AV, लार्जेस्ट आइसशल्फ नारो जुदा हो ये ते अर्थदा टेंप्रेचर जड़ा है, वो 19th century तो लेके हुन तक करीबन एक डिगरी ओस्ते विच जाफा होया है, और इस देनाल समस्या की हो रही है, ड्रॉट्स यानि की सुका पैंड लग गया है, हीट वेवस शुरू हो गई आने, ट्रॉपिकल साइक्लोन आने नुकसान है, इवन सानुवी नुकसान है, और हीट वेवस देनाल, एंटार्टिका दे उपर वगनवाडी जड़ी हवा है, उस कारके एंटार्टिका दी बरफता पिगलना लगातार जा रही है, दास हजार साल तो पेला दी गाल करिये, जो आइस शेल्फ एक लार्सन आइस आइस शेल्फ है 2008, फिर उस्तबाद 2009, यानि कि ए वर्तारा बड़ा आमजया हो किया, और इस दा में रीजन सी हाइड्रो फ्रेक्चरिंग, हाइड्रो पाव है पानी और फ्रेक्चरिंग यानि कि जिदा सी बोन्स दे फ्रेक्चर दी गाल कार लेंदे है, ग्लेशियर एक ख अधरो न दी उपर गिरदाया ते उपरों गरम हवा चाल दी है, तो अधी नाल वड़ी वड़ी आइस शेल्फ दे विच दराना पह जांदी है, और नतीचा एसेवेंटी सिक्स दे रूप दे विच सामने है, इन टार्टिका रिगार्डिंग हुन कुछ इंट्रस्टिंग कि उसेवेंटी सिक्स नाम किस दे देता जानते हैं, सांटीस्ट्स वाल लोओ एक्जक्ट मेजरमेंट देल ही क्वाड्रेंट्स बनाए जानते हैं, ता यह उनों पता लगया कि 105 माइल्स लोग है, 25 किलोमीटर्स दी विट वाला है, तो जो तो प्रोपर क्वाड्रेंट्स अग्जाक्ट मेजर्मेंट पता लाग जान दी है जिदा होना सी इडंटिफाय कीता कि रॉनी आइस शल्फ तो जो की वेस्टुन इरिया सी ओथों एग्जाक्ली किनना वड़ा च्रंक जड़ा है ओ अलाग हो किया अगर ओस आइस शल्फ ती कोई होर नेड़े तीड़े तुटपा जोंदी है ते फिर ओस नो जमें A76 ओदे नाल कुछ A, B लगा देता जान दे है जिस तना सी लौ दे सेक्शन देनाल आर्टिकल सपोस 255, सेक्शन 5 और सबसेक्शन B ता असी इस तना उन्हों इडंटिफाय कर वासते अपनी सौक वासते कुछ नाम दे दें दे हैं तो ऐसे तना साइंटिस्ट भी जड़ेने ओए एग्जाक्ट मेजर्मेंट वासते एस तना दे क्वाद्रेंट बना दें देने दोस्तों इंटार्टिका रिगार्डिंग होर भी बहुत सारी इंट्रस्टिंग गलाम बात तने तो अडनल साजया करांगे वर्ल्ड दा कोल्डेस्ट विंडियस्ट और ड्राइस्ट एरिया है एंटार्टिका एथे पैंग्विन्स एथे सी लॉइन्स जीनों सी सी सील्स भी कहन दे हैं उना वरगे कुछ गिनियां चुनी प्रजातिय रहन दी है और दूर दूर तक सिर्फ बर्फी बर्फ एस तो इ कर देता है एक होड़ इंट्रेस्टिंग फैक्ट इंटार्टिका रिगार्द है कि एथे फेबरी तो एक्तूबर दे मीने तक कोई भी प्लेन जड़ा उड़नी साकता क्योंकि विजबिल्टी बहुत लो हो जानती है सारा आइस ही आइस दूर दूर तक कोई वैजिटेशन नहीं कोई जीव जन्तू नहीं सो एथे करीबन 1100 अबादी है पूरे कॉंटिनेंट देविज इस दा रीजन है कि मौसम जड़ाया है दोस्तो बहुत जादा अन्प्रडिक्टेबल है इजड़ी 1100 अबादी वी है ओवी वखोवखरी कांट्रीज दे साइंटीस्ट एथे र अबादी तक हैर है ही नहीं क्योंकि खास किसम्दे स्टेशन्स दे विच्च दो टैंप्रेशन मेंटेन कीता जाना है ते ओथे ही रेंड योग कंडिशन्स जेनिया ने उनाने उत्थे स्थापित कीती होई है और ओथे कोई सर्वेंट नहीं है साइंटिस्ट खुदी अपन इंसान मौजूद नहीं है तो अपना काम देख रेक रिसर्च सेंटर्डी साइंटिस्ट खुद कर दे हैं इंडिया दे काफी सारी रिसर्च स्टेशन्स ओथे इस्टैबलिश ने एक होर इंट्रस्टिंग फैक्ट ए है कि रिसर्च स्टेशन्स इंटार्टिका दी लागी जड़ा सी कोस्ट एडिया है ओथे एस्टैबलिश कीते हो इने क्योंकि जहाज नहीं चालता है इस करके जो भी समान जड़ा है रोज मरहादियां जरूरता दा वो साइंटिस्ट तक शिप्स ते सरीए पहुंचाया जानता है इंडिया दे काफी मक्बूल रिसर्च स्टेश इंटार्टिका जो की बहुत ही विशाल काई कॉंटिनेंट है इंडिया तो करीबन चार गुणा वड़ा एक सुक्का रेगिस्थान है जित्थे 14 लक साल तो बारिश नामातर होई है हुन तक दा सब तो का टेमपरिचर 80.6 डिगरी 1960 से विच रिकॉद कीता गया सी साधी तर बरफते रूप देविच जमा है 3% विचों वी 2% इंटार्टिका दी बरफते रूप देविच ते बाकी 1% हिमालया आद दी बरफते रूप देविच स्थ है एंटार्टिका नो लैंड ऑफ साइंटिस्ट वी किया जानता है दर असल पहला एंटार्टिका गौडवाना ना स्कुक जो ब्रिटिश एक्स्लोरर सन उना ने एंटार्टिका दी खोच कीती पर एस तो बाद वी इंसान नू एस तर्थी ते प्यार रखतेयां करीबन पजटर साल लाग गई एंटार्टिका किसे एक देश दी मल्कियत नहीं है एक कॉंटिनेंट एंटार्टिका ट्रीटी सिस्टम दे अंडर रहांता है 1st December 1959 दो 12 कंट्रीज विचकार एक ट्रीटी साइन कीती गई और 2021 तक ओंदे ओंदे एस ट्रीटी दे 52 कंट्रीज में बढ़ बंचुके ने इस तो इलावा आम अवाम देविच एक कन्फूजन है ओ है आर्टिक और एंटार्टिका देविच की फर्क है और कई वारी कन्फूज हो जान देने सो एस कन्फूजन नू बढ़े सरल तरीक के दना आल क्लियर कर देहां कि जदो असी इंडिया दा मैप देख देहां और जमू एन कश्मीर तो जदो असी नौर्थ वारी साइड नू यानि की नौर्थ साइड साधी जमू एन कश्मीर है उत्तों असी उपपर वालनू जाना शुरू कर देहां तर्ती दे नौर्थ पोल वालनू और यकीनन बरफना लद्या होया प्रदेश है पर एक कॉंटिनेंट नहीं है वो थे बायोडिवर्सिटी है बहुत सारी स्पीशिस सर्वाइफ कर दियाने और वो थे जन जीवन जड़ा है वो काफी हाथ तक ज्यादा है एन्टार्टिका नारू और एस ती ऑपोसित जदो असी कन्या कुमारी यानि कि इंडिया दे सद्रन पाट तो नीचे वालनों मूफ कर देया अर्थ दे सद्रन पोल तक साउथ पोल तक ता एंटार्टिका दे बिट्वीन अर्थ दा साउथ पोल एक पॉंट है वो वाला सारा रीजिन जो है वो नहीं है तो ए इना दे विच एक मिन्यूट डिफरेंस है अपने आप दे विच बहुत वड़ा डिफरेंस है क्योंकि नाम कुछ-कुछ सेम सेम ने इस करके आर्टिक थे एंटार्टिका दे विच अकसर लोग चेड़े ने ओ कन्फ्यूज हो जानते ने एंटार्टिका बरफता रेगिस्तान है पर एथे बहुत गुप्त अस्थानवी मौजूद ने जिते विज्यानियां दा मनना है कि गुप्त रूपते विच एथे जीवन हो सकता है कुछ साल पहला एंटार्टिका दी बरफती नीचे साइंटिस्ट वलों जीवन दी खोज शुरू कीती गई जिस विच ऐसे कुछ सबूत मिले जितों पता चालदा है कि ये थे जीवन है शोट तो पता चलिया कि एंटार्टिका दी जमी होई बरफ थले तरल चीला मौजूद ने हुन तक एस तरह नियां 400 चीला दी खोज कीती जा चुकी है डिस्कवरीज एकॉर्डिंग जे कर तरल रूपते विच चीला मौजूद ने तक किसे वक्त वो हवा ते रोश्नी दे संपर्क विच ज़रूरा हियां होन किया हुन सवाल ए है कि जे कर एंटार्टिका विचली बरफ जिड़ी है ओ पिगल जाएगी तक ही होईगा वर्ल्ड दी एक नामी जर्णल है नेचर इस दे 84 रिसेर्च दी टीम अन्टार्टिका गई 2012 तो लेके 2017 तक दा डेटा लेया किया जिस तो ए तत सामने आया कि जे कर जिस तदाद दे नाल इंटार्टिका दी एस्ट बेल्ट जड़ियों लगातार पिगल रही है एसे तरह हुंदा रहा ता असी इंडिया दा टू मीटर लैंड जड़ा है उखो दे आंगे जी हाँ बहुत सारा लैंड जड़ा इंडिया दा मेंड लैंड और डूब जाएगा जिस पित सादे मेंड सिटीज ने मुंबई है चिन नहीं है एसे तरह इसे तरह इस्टरिं स्टेट्स देनार भी एही काफियत है और नहीं नहीं मौरेशियस, इंडोनेशिया, सिंगपॉर वर के क पाफी जादा खाद रहा है और पिछले पांच साला दा डेटा असी देखिये ता हर साल इंटार्टिका दी इस्ट बेल्ट तो 219 ट्रिलियन आइस चिड़ी है और लगातार पिगल दी जा रही है और जेकर इसे तरह हर साल लगातार हुंदा रहा ता असी इंडिया दा पूरा ही डुप जाएगा इस तो इलावा अर्प कांट्रीज साउथ मेर्का दी बहुत सारी कांट्रीज जड़िया ने डुप जान किया और पूरी एंटार्टिका दी बढफ पिगलन दिनाल सी लेवल जड़ा है और करीबं दो सो फुट तक एंहांस हो जगा और लगा करो जड़िया और थ्वाटीज ग्लेशियर इनना दे विच्छों दो प्रमुक नाम ने जिनना दी पिगलन दिया खबरा जड़िया ने तेजी देनाल साइंटिस्ट वल नो देतिया जारिया ने और दोस्तों यखीनन साथ एकुल समा जड़ा बहुत काट है सतर शी साल तब पानी देनाली खतम होएगी तब पानी देनाली खतम होएगी तब यह प्रडिक्शन जड़िया उ कितने किते साच्छोंदी जापती है सो सनु लगदा है कि हले सतर असी साल पहे है बेशक एसनो थोड़ा टाइम लगगगा नी जल्दी नहीं होएगी पर कुद्रत दे तब पानी देनाल या टाइम दे शिकंजे दे विच गाद नहीं कर साकते क्योंकि जिस तदा देनाल गलेशिर बहुत ज्यादा और तेजी देनाल पिगल रहे ने गलेशिर जोड़ा है एक जमया होया गलेशिर आइस शीट नो चैच करके रागता है और उस ते पिगलन देन जेटा जोड़ा है और लूज हो जानता है ते वड़े वड़े आइस बर्ग्स ने जेड़े ओ शीट देनालों टुटके मेल्ट होने शुरू हो जानते और शिविच जो ते बहुत वड़े एक्जामपल है और झाड़े सारे ने यह जामने है जी दोस्तों हुन यह जोड़ तरक्की के अंदाज निराले हैं, जहनों में अंधेरे हैं, सडकों पे उजाले हैं, दोस्तों असी जड़े कंक्रीट दे जंगल उगाले ने, नाचुरल जंगल काट देते ने, इंडस्ट्रिल रेवलिशन असी इजाफा इस दिविच करके, असी कितना किते अपनी पिट थप पा रहे हैं, पर सानों पता विनी लगना की कदों एही इंडस्ट्रिल रेवलिशन ने साधी जान दा खौब आज जाना है, साल 1750 देविच, जदों इंडस्ट्रिल रेवलिशन दा आगाज होया सी, ओस विड़े इंवार्मेंट देविच, 41% अफ कार्मोडा एक्साइड व साधे हाथ विच है, ओवखरी गाला की असी सॉल्यूशन कदों करना चाहांगे, किते एना होवे की एक सिल्क वाम दी तरह रेशम दा जाल असी अपने इर्द गिर्द बुन लईए और ओही जाल जड़ा है, साधी जान दा खौब आज जावे, मैनु तै यसी तरह होंदा ज प्रोग्राम है थे ही खतम करन दी, अगली वन आफ फेर तो एक नमे अपिसोड दिन आलत वाडेंबरो होंथे दमांगे दस तक ता तक ली देख दे रहो, दा आनम्यूट, पहुत बहुत शुक्रिया